Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाएंगे Nifty 50 के बारे में। तो जैसे कि आप सभी जानते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं निफ्टी जो है हायर हाई बनाता हुआ चल रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक ट्रेंड लाइन है जिसको आगे फर्दर फॉलो किया गया है और इसके अकॉर्डिंग नए हायर हाईज हमें देखने को मिल रहे हैं। लेकिन यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आज मैं आपको देना चाहता हूँ। हालांकि हम कोई भी आ, से भी रजिस्टर्ड एनालिस्ट नहीं है, तो आप इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान रखें। आपकी अपनी खुद की रिसर्च के बाद ही आप निवेश करें, क्योंकि आपका पैसा है, आप उसको अपने तरीके से ही मैनेज कर करें तो ज़्यादा बेहतर है, या फिर किसी एक्सपर्ट की सलाह के साथ ही करें। तो हम यहाँ पर केवल एजुकेशनल पर्पज़ से ये इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। तो देखिए, जब हम बात करते हैं यहाँ पर निफ्टी की, तो हमें हायर हाई देखने को मिलते हैं। ये हमने डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है और आप देखिए, जब निफ्टी ने 19,978 यानी कि लगभग 20,000 की रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है, तो यहाँ पर कंसिस्टेंट थ्री डेज तक वो अपनी हायर पोजीशन की तरफ चल रहा है। आप देखिए, यहाँ पर लोगों का या ये कहना है कि भाई मार्केट ने 20,000 को तोड़ दिया है, अब 20,100 की 100 को भी पार करके निफ्टी जो है नए हाई बनाने की तरफ पहुंच गया है और 20,192 यानी कि 20,200 तक मार्केट जो है टच करके आया है। अब यहाँ से एक नया आयाम बनने की शुरुआत हो सकती है कि निफ्टी जो है अब वो 200 से 300 से 400 से या फिर 500 तक जाएगा। हालांकि जाना तो काफ़ी ऊपर तक चाहिए, लेकिन हम फिर भी मानते हैं कि आने वाले इस वीक में निफ्टी 20,500 तक का राउंड फिगर लेकर चल सकते हैं। लेकिन यहीं पे बड़ा जो एक सीक्रेट है वो आपको देखना ज़रूरी चाहिए, क्योंकि निफ्टी जो है ना वो अपने आप में अपने आप नहीं चलती। निफ्टी को, इंडेक्स को इसके कंपोनेंट चलाते हैं। अब कंपोनेंट में चार बड़े कंपोनेंट हैं जिनकी मैं अक्सर आपसे चर्चा करता रहता हूँ। तो सबसे पहला कंपोनेंट है रिलायंस। तो रिलायंस के डेली चार्ट पर अगर आप देखें तो रिलायंस यहाँ पर बाइंग जोन पर है, यानी कि सपोर्ट पर है, और यहाँ से अगर ऊपर बढ़ता है तो निफ्टी को ज़रूर यहाँ पर एक पुश बैक मिलेगा और ये ऊपर जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप देखें तो निफ्टी यहाँ से नीचे भी गिरा हुआ है, यानी कि निफ्टी जो है तेईस हज़ार तेईस सौ पचानवे यानी कि दो हज़ार तीन सौ पचानवे पर एक सपोर्ट है और चौबीस सौ अस्सी पर रिलायंस की एक रेजिस्टेंस है छोटा सा। इंट्राडे के लिए तो आप इसको कंसीडर करेंगे ही करेंगे। तो इस वीक में हो सकता है ये एक दिन में इसको क्रॉस कर जाए, अदरवाइज़ ये और दो चार दिन तक यहीं पर मार्केट को चकमा दे सकता है। अगर ऐसी कंडीशन बनी तो रिलायंस यहाँ से ऊपर नहीं जाएगा और निफ्टी कहीं ना कहीं 20,200 से नीचे आएगा। अब देखिए, हम HDFC bank का भी देख लेते हैं। तो HDFC bank जो है अपने रेजिस्टेंस लेवल के पास में है। हालांकि अभी तक गुंजाइश है, क्योंकि यहाँ पर सोलह सोलह सौ निन्यानवे इसका टॉप रेजिस्टेंस है और इसने टच किया है सत्रह सौ तक, सत्रह सौ पचास तक। तो Reliance H D F C bank भी ऊपर जा सकता है, लेकिन अपने रेजिस्टेंस जोन पर है। और साथ में अगर देखें तो यहाँ पर एक बड़ी कैंडल के साथ यहाँ पर वॉल्यूम आया है, लेकिन कंसिस्टेंट ग्रोइंग वॉल्यूम नहीं है। तो ये केवल बायर्स को अट्रैक्ट करने के लिए हो सकता है और यहाँ से रिलायंस नीचे, H D F C bank नीचे जाएगा। अब आई सी आई सी आई बैंक को देख लेते हैं। आई सी आई सी आई बैंक हमें हायर हाइज बनाते हुए दिख रहा है, लेकिन आई सी आई सी आई बैंक अपने रेजिस्टेंस लेवल पर है। नौ सौ निन्यानवे का रेजिस्टेंस है। लास्ट डे ये अपने नौ सौ निन्यानवे सत्तानवे के पॉइंट को टच करके वापस ट्रेड कर रहा है। असमंजस की स्थिति में है कि आईसीआईसीआई बैंक ऊपर जाएगा या नीचे। कंसोलिडेशन करते हुए चार दिन हो गए हैं। अगर रिलायंस एक हज़ार से ऊपर निकला और सस्टेन किया तब यहाँ पर एक रैली आएगी, अदरवाइज आईसीआईसीआई बैंक भी अपनी सपोर्ट की तरफ जाता हुआ हमें दिखाई देगा। अब बात करते हैं एक और मेजर कंपोनेंट की, that is Infosys. तो इन्फोसिस पहले से ही अपने रेजिस्टेंस लेवल पर एक जे कर्व बनाए हुए हैं और यहाँ से उसमें वापस गिरावट के चांसेस ज़्यादा लग रहे हैं। हालांकि अभी तक निफ्टी का जो इन्फोसिस का जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है वो सोलह सौ और उसके बाद अगला रेजिस्टेंस सोलह सौ पचास है और अभी पंद्रह सौ ग्यारह के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। हालांकि पंद्रह सौ पच्चीस तक इसने हाई बनाया हुआ है। अगर यहाँ से इन्फोसिस भी नीचे गिरता है, यानी कि निफ्टी आईटी अगर डाउन जाता है तो भी निफ्टी जो है कहीं ना कहीं डाउन जाएगा। हालांकि यहाँ पर एक बड़ा खिंचाव देखने को ज़रूर मिलेगा कि निफ्टी, क्योंकि निफ्टी के चार मेन कंपोनेंट होते हैं, Nifty, bank Nifty, finance Nifty और Nifty IT. Nifty IT, Infosys और निफ्टी को रिलायंस, बैंक निफ्टी को और निफ्टी फिन निफ्टी को H D F C bank और आई सी आई सी आई बैंक, यही मॉनिटर करते हैं। चारों कंपोनेंट हमने देख लिए, चारों कंपोनेंट अभी कुछ गुंजाइश के साथ हैं ऊपर को। अगर ये चलते हैं तो निफ्टी जो है वो मैक्सिमम बीस हज़ार तीन सौ, साढ़े तीन सौ तक जा सकता है, जैसा मेरा अनुमान है। अदरवाइज यहाँ पर हमें गिरावट ही देखने को मिलेगी और जब गिरावट देखने को मिलती है तो आपको यहाँ पर पुट में पैसा बनता है। हालांकि थीटा डीके यहाँ पर होगा, क्योंकि अगर हम ऑप्शन चैन का एनालिसिस करें, मैं आपको ऑप्शन चैन भी दिखा देता हूँ आज एन एस ई इंडिया की तरफ से। तो एन एस ई इंडिया पर चलते हैं और आपको एक बड़ी गजब की चीज़ मैं दिखाता हूँ, क्योंकि मैंने आपको कंपोनेंट दिखा दी। कंपोनेंट कह रहे हैं कि वो ऊपर भी जा सकते हैं, नीचे भी जा सकते हैं। यहाँ पर हम निफ्टी सर्च करते हैं, और निफ्टी जब मैं सर्च करूँगा, आप खुद भी यहाँ पर कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर निफ्टी सर्च किया, मैं Nifty 50 इंडेक्स सर्च करता हूँ, Nifty 50, और इन डेरिवेटिव्स यहाँ पर हम आ गए हैं। ऑप्शन चैन का एनालिसिस करते हैं और ऑप्शन चैन में आपको इस वीक की और लास्ट वीक की, ये देखिए 21 सितंबर एक्सपायरी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉल पुट में क्या पोजीशन बनी हुई है। करंट प्राइस चल रहा है 20,200 के आसपास। तो यहाँ पर 1,31,000 ओपन इंटरेस्ट है, जिसमें 51,000 की इंक्रीमेंट हुआ है। यानी कि अगर देखें तो स्ट्राइक प्राइस है 90 और इसके अगेंस्ट में अगर पुट देखें तो ये 91,000 है। हालांकि पुट जो है वो इक्कीस बीस हज़ार एक सौ पर एक लाख उनतालीस हज़ार। अगर हम टोटल इनका क्यूमुलेटिव देखें, यानी कि कॉल और पुट का डाटा क्या कहता है, तो आप यहाँ पर देखिए कॉल का डाटा है 13,24,110 और पुट का डाटा है जो कि सेलर की पोजीशन यहाँ पर है वो है 15,04,056। तेरह लाख पंद्रह हज़ार, वैसे तो इसमें तेरह लाख और पंद्रह लाख में सिर्फ दो लाख का डिफरेंस है, लेकिन जब हम इतने बड़े लेवल पर ऑप्शन चेन का एनालिसिस करते हैं, यानी कि एनएससी के एनएससी पर पूरे, पूरे मार्केट के लेवल पर हम जब दो लाख का डिफरेंस देखते हैं तो ये कोई बड़ा डिफरेंस नहीं है। जब मार्केट में कॉल और पुट दोनों के बायर सेलर लगभग इक्वल रहते हैं तो मार्केट कंसोलिडेट करता है और बहुत धीरे धीरे ऊपर की तरफ चलता है। यहाँ पर हम देख चुके हैं पहले ही कि मार्केट अपना हायर हाई बनाए हुए है और ऐसी कंडीशन में बायर और सेलर दोनों कंफ्यूजन में रहते हैं कि मार्केट को ऊपर लेकर जाएं या नीचे लेकर आएं, क्योंकि यहाँ पर मेन पॉइंट जो बनेगा वो धीरे धीरे तो कॉल की पोजीशन बनेगी लेकिन पुट की पोजीशन बहुत जल्दी बनेगी। अगर हम कंपोनेंट की बात करें तो जैसे रिलायंस आप देख सकते हैं, H D F C bank check कर सकते हैं, I C I C I bank, Infosys, ये सभी गिरावट के दौर पर हैं, लेकिन अभी ये अपने रेजिस्टेंस लेवल तक नहीं पहुंचे हैं। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिए कि इस रेजिस्टेंस लेवल तक पहुंचने में इनको कितना टाइम लगेगा। जब ये अपने रेजिस्टेंस लेवल पर पहुंचेंगे उसके बाद निफ्टी में गिरावट आएगी, लेकिन गिरावट आना तय है और जल्दी आना तय है। इस चीज़ को आप ध्यान में रखिए, क्योंकि केवल चार ही कंपोनेंट निफ्टी को पूरा निफ्टी को अफेक्ट नहीं करते, और भी कंपोनेंट है और वो सभी अगर अपने बाइंग पोजीशन की तरफ बढ़ रहे हैं तो निफ्टी में अभी दो चार दिन आपको उछाल देखने को मिल सकता है। ऑप्शन चैन निफ्टी में कंसोलिडेशन के पीरियड को दर्शा रहा है, यानी कि मार्केट साइडवेज रहने के ज़्यादा चांसेस हैं कुछ दिनों तक, और उसके बाद हमें यहाँ पर या तो बड़ी गिरावट या फिर बड़ा उछाल देखने को मिलेगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। ट्रेड करते समय समय आपको यहाँ पर प्रॉपर स्टॉप लॉस फॉलो करना है, अदरवाइज आप बड़ा नुकसान भी झेल सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग Asset Guide.